Hello and welcome to the EZ classes. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे पब्लिक फाइनांस से एक कॉंसेप्ट या आप कह सकते हैं के दो कॉंसेप्ट या आर टेक्स बॉयंसी और टेक्स इलास्टिसिटी. ये conceptual elements हैं, इनका clear होना बहुत जरूरी है, इसलिए कि ये दोनों बहुत ही important indicators हैं for the economy, especially the government's revenue and the potentiality के कितना revenue बढ़ सकता है. तो इसलिए बहुत important है और इनका समझना जरूरी है. एक चीज़ और है, अक्सर मैंने as teacher इस बात को observe किया है amongst the students, especially जब उनकी answer वो co-evaluate करते हैं, तो अक्सर students confused होते हैं, वो text buoyancy और text elasticity जो के आज का topic है मारा, जो आप board पर देख सकते हैं, इनको interchangeably use करते हैं, वो confused होते हैं लेकिन interchangeably use नहीं होते हैं, दोनों एक चीज़ नहीं है तो इसलिए इनकी clarity ज़रूरी है और दोनों अलग-अलग किस चीज़ को indicate करते हैं, किस चीज़ के लिए हम इनको use करते हैं, उसका समझना ज़रूरी है, इसलिए आज का topic है, text buoyancy and text elasticity, तो पहले हम buoyancy को लेते हैं, tax buoyancy, tax buoyancy है, increase in tax revenue as a result of increase in GDP, अब GNP भी ले सकते हैं, लेकिन GDP किसी बज़ा से important है, जो मैं अभी उस पर आता हूँ, तो किस rate पर basically tax collection economy का बढ़ेगा, जबके national income आपकी ग्रो कर रही है, या GDP ग्रो कर रही है, अक्सर आपने सुना होगा, tax GDP ratio, tax GDP ratio is a indicator, और GDP basically indicate करता है, economic activities taking place in the economy itself, यानि economic अंदर जो economic activities हो रही है, उतको indicate करता है, क्योंकि GNP में तो हम outside उसको भी शामिल कर लेते हैं, यानि GDP में जब आप net factor income earned from abroad शामिल करते हैं, तो result कोई बहुत ज़्यादा indicator के point of view से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, लेकिन आप GNP पर भी करेंगे तो भी buoyancy वही माने देगी आपको, लेकिन normally इसको GDP पर करते हैं, तो tax buoyancy क्या है, increase in tax revenue as a result of increase in GDP, या आप यह कह सकते हैं कि 1% GDP के बढ़ने की वज़ा से tax revenue कितना बढ़ेगा, अब suppose tax revenue growth जो है, suppose वो 15% है, किसी particular year में, obviously flow concepts हैं दोनों, तो इसको हम over the period of time ही major करेंगे, एक particular year में, financial year मान लीजे, और GDP growth suppose 5% है, तो tax buoyancy हमें से टी बी खाली लिख रहे हैं, यह होगा 15 over 5 is equal to 3, यानि tax buoyancy होगी 3, अच्छा tax buoyancy किस चीज़ को indicate करता है, कि अगर GDP बढ़ रहे हैं, यहां से बढ़ती है GDP further, तो tax growth rate उतना ही रहेगा, यानि tax का collection उतना ही रहेगा, इसकी growth उतना ही रहेगा, या बढ़ जाएगी, या कम हो जाएगी, क्योंकि सारी ही चीज़े possible हैं, अगर tax revenue बढ़ता है, उसकी growth rate बढ़ती है GDP के मुकाबले में, तो हम यह कह सकते हैं, कि बहुती point tax administration है economy का, ठीक है, लिकिन इसमें एक problem है, और वो problem यह है, कि जब हम tax buoyancy को calculate करते हैं, तो वो हमें इस बात का अंदाजा नहीं होता है, कि इसमें कितना element जो है, वो naturally बढ़ रहा है, जबके GDP बढ़ रही है, और कितना element इस बात का है, या कितनी बढ़त, कितनी बढ़त naturally है GDP के वज़ा से, और कितनी बढ़त इसमें जो है, या कितनी increase इसमें है, कुछ discretionary measures के वज सकता है कुछ fiscal concessions withdraw कर लिए उसकी वज़ा से भी बढ़ सकता है जो पहले आप दे रहे थे कुछ नए टेक्स लगा दिए जो पहले नहीं लगते थे उससे भी बढ़ सकता है बलके अच्छा होगा कि मैं इसको लिख दू ओके कौन-कौन सी discretionary measures हैं जिसकी वज़ा से discretionary measures discretionary measures है tax rate tax rate वो discretionary measures that cause the increase or that can cause the increase in tax revenue okay so tax rate increase introducing new tax we now tax up an introduce कर दिया है विद्ड ड्रॉइंग सम फिस्कल कंसेशन्स कुछ फिस्कल कंसेशन्स जो पहले दे रहे था आप नहीं दे रहे तो दाहरे उन को भी tax देना पड़ेगा वो चीज़ें हो सकती थी अच्छा इसमें दो चीज़ें जिसको समझना पड़ेगा एक तो जब आप tax rate को बढ़ाएंगे या कुछ करेंगे या कुछ कंसेशन विड्डरॉ करेंगे तो इसकी possibility है कि कुछ और लोग tax net में आ जाएं तो यह अलग से पर point नहीं बनता उसके साब से देखेंगे इसके वज़ास से हो रहा है लेकिन यह भी हो सकता है कि आपके वो सारी चीज़ें वो रहे ही लेकिन फिर भी टेक्स पेर्स बले वो होता है वो reflect करता है आपके efficiency of tax administration और tax administration की efficiency भी किसी ना किसी government के measures की वज़ा से आएगी वो नेच्रल दोहने के GDP के बढ़ने से efficiency भी आ रही है ऐसा नहीं है तो यह सारी चीज़ें जिसकी वज़ा से बढ़ सकता है जो discretionary measures है तो जब आप tax buoyancy को calculate करते है तो इसमें इन discretionary measures को neutralize नहीं करते हैं तो हम यह पता नहीं लगा सकते कि कितनी increase जो है वो discretionary measures की वज़ा से है और कितनी increase GDP के बढ़ने की वज़ा से है इसकी example आप GDP या national income से आप ले लें कि national income again a flow variable है जो साल में आप calculate करते हैं तो national income को आप constant price पर भी calculate करते हैं और current price पर भी calculate करते हैं constant price पर calculate करने का मतलब यह है कि हर साल की GDP को एक base year के उपर आपने calculate किया यानि base year 2010-11 हो सकता है इसके उपर आने वाले हर साल की income को उसी पर calculate करें तो जो भी reflection होगा वो होगा increase in real GDP लेकिन अगर हर साल की income को उसी साल के price पर calculate करेंगे तो उसमें से आपको और यह मुश्किल होगा मुश्किल क्या है विड़ना मुमकिन होगा यह पता लगाना पता लगाने के तरीके हो सकते हैं लेकिन खाली वो figure आपको यह नहीं बताएगी कि इस growth में कितना role price increase का है और कितना role जो है वो real output की increase का है that is output of goods and services तो इसलिए tax buoyancy हमें बहुत कुछ indicate कर और कितनी potentiality है उसमें के चीज़ों को और improve कर सकें बहुत सारी चीज़े indicate होती है उससे लेकिन यह never the less हम नहीं पता लगा सकते कि खाली GDP के बढ़ने के वज़ा से tax rate कि और sorry tax collection कितना बढ़ रहा है tax revenue कितना बढ़ रहा है और कितना उसकी वज़ा से बढ़ रहा है उसके आफ्टर टेक्स elasticity यह तो बताती है कि हमारा tax system कितना robust है अगर economy की growth हो रही है तो हम कितना उसमें से टैप कर सकते हैं for the government revenue टेक्स कलेक्शन कितना होगा tax revenue कितना ग्रो करेगा तो robust है हमारा tax system यह तो पता लगेगा अगर बढ़ बढ़ ज्यादा है लेकिन टेक्स elasticity भी important है अक्सर आपने यह word सुने होंगे कि टेक्स system point है यह particular text more elastic है यह less elastic है यह word सुने होंगे और यह concept इसमें भी use होता है कि बहुत सारे वो sources जो के elastic sources of revenue है वो center के पास इस्टेट के पास एक sales tax या tax on goods को छोड़के ज्यादा elastic source नहीं अब यह जो वो हमें बताती है कि जब हम in discretionary measures को neutralize करते है यानि calculation उसके methods है उस methods पर मैं नहीं जा रहा कि जब उनको neutralize कर दें तो tax collection की growth कित्ती हो रही है यह tax revenue की growth कित्ती हो रही है मतलब यह कि वो increase जो होगी वो सिर्फ GDP की increase की वज़ा से होगी और वो बहुती clearly indicate करेगी कि आपका tax system robust कित्ता है कि GDP की growth को पूरा के पूरा टैप कर रहा है यानि एक चीज़ और जो इससे relevant है कि किसी particular tax से उसके tax rate को increase करके कितना revenue लिया जा सकता है यह भी अपने आप में एक topic है जिसको एक hypothesis है लाफर कर्व की लाफर कर्व यानि वो अलग से भी एक topic हो सकता है लाफर कर्व क्योंकि लाफर कर्व आपको यह बताता है कि tax rate में और revenue collection में कितना क्या relationship है यानि अपरेंटली तो यह लगता है कि आप tax rate को बढ़ाएंगे तो revenue collection बढ़ेगा लेकिन क्या यह relationship constant है क्या यह relationship increasing है यह relationship decreasing है या है ही नहीं या यह ज़रूरी है कि जब भी tax rate को बढ़ाएंगे तो हरहाल में tax rate revenue collection बढ़ेगा यह लाफर कर्व indicate करता है तो यह इनी दोनों चीज़ों से यह चीज भी निकल के आती है कि यह आपका एक तरह से लाफर कर्व हुआ यहाँ पर tax rate है tax rate और यहाँ पर revenue यानि revenue collection यानि government के पास कितना revenue आ रहा है जब आप tax बढ़ा रहा है तो आप यह देखेंगे जैसे जैसे यह tax rate बढ़ रहा है और वैसे वैसे यह tax collection बढ़ रहा है और यहाँ पर पहुचने के बाद आप देखते हैं कि यह उसके बाद tax rate की वज़ा से revenue बढ़ना बंद हो गया तो इसको हम कह सकते हैं कि यह जो है suppose OR जो है यह optimum है किसी particular tax की वज़ा से किसी particular tax पर ही apply करें करेंगे इसको क्योंकि सब पर करेंगे तो बहुत ही mix पसिम का result देगा और बहुत सी चीज़ें एक दूसरे को neutralize करेंगे तो clear picture नहीं आ पाएगी तो यह particular tax जो optimum है इससे कम करेंग तो भी revenue कम होगा इससे ज्यादा करेंगे तो भी revenue कम होगा अब आप कि दिमाग में इस हवाला सकता है कि tax rate बढ़ाएंगे तो revenue कम क्यों हो जाएगा उसकी वज़ा यह है कि tax rate जो है यह tax अपने आप में कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको society और लोग जो है बहुत welcome करते हैं सार हो यह आपकी जैप पर ही बहुत पढ़ रहा है इसलिए यह possible है कि जब tax rate एक limit के बाद बढ़े तो यह work effort को affect करें यानि उन activities को affect करें जो activities जो है income को generate कर रहेंगे for example maximum marginal rate एक चीज होती है tax का income tax का personal income tax का वो यह है कि जो highest slab है income tax rate में जो अब किसी country का rate है highest slab उसके उपर highest rate होता है आजकल इंडिया में 30% है कोई सरचार जालग है उसके लावा तो 30% है अब 30% के बाद अगर कुछ और लगाएंगे तो हो सकता है मैं सोचों कि भाई मैं अगर कमाऊंगा तो 30% मैं दे दूँगा तो हो सकता है कि मैं कम कमाऊं मैं आराम करूं क्योंकि जो आप अपना time है वो चीजें उन चीजों पर खर्च कर रहा है जो चीजें इंकम आपको नहीं दे रही है उसमें आपका सोना भी शामिल है उसका फैमली के साथ वक्त गुदारना भी शामिल है उसमें पिकनिक भी शामिल है उसमें रेस्टों में खाना खाना भी शामिल है दोस्तों के साथ ग माईली काफी है तो वो potential income generate हो ही नहीं पाई जो के हो सकती थी तो tax rate नहीं आगा इंथान के work effort कम हो गए आपको यकीन नहीं आएगा at one point of time in India maximum marginal rate of tax was 97.5% it was sometime around mid 70s 97.5% can you imagine मतलब यह इसको कहते है confiscatory tax rate यानि हर एक रुपया जो आप आण कर रहा है उस level of income के बाद उसवत शायद यह दो लाग थी जो उसवत के हिसाब से ज्यादा amount था आज तो दो लाग तनी लगता तो यानि उसके ऊपर जो अब हर एक रुपया जो आप आण करते हो उसमें से 97.5 पैसे साड़े 97.5 पैसे जो है अब सरकार को देते हो और डाई पैसा खुद रखते हो तो आदमी यह सोच सकता है कि हम इतना काम करने के दुरूत नहीं हम अपनी लेजर पर खर्च करेंगे एक काम तो यह हो सकता है कि वह income generate नहीं क्योंकि वर्क एफट जो है परवर्स incentive यानि tax evade करने का incentive हम आप पहुद जाता है यानि अगर हम tax किसी तरह से बचा लें अब tax बचाना कि हम अपने income को चुपा ले उससे tax बचेगा तो अगर हमने 100 रुपए बचा लिए तो हमने इसका मतलद 97.5 बचा लिए अगर हमने 100 रुपए taxation authority से चुपा लिए तो ये परवर्स incentive है basically यानि बहिमानी करने का incentive दे रहा है तो ये कुछ वजाएं हैं जिसकी वजा से ये एक particular rate of tax के बाद tax rate in fact घटना शुरू हो जाता है तो ये important है हमारे tax administration में ये consideration तो revenue elasticity और tax buoyancy जब इन दोनों को आप compare करते हो तो आप ये भी पता लगा सकते हो कि हमारे पास discretionary measures के अलावा ये situation है that is tax buoyancy ये है अब हम देखेंगे किस rate में किस rate को बढ़ाने से और ज्यादा बढ़ सकता है यानि revenue elasticity अब आपने निकाली tax elasticity आपने निकाली तो पता चला ये बिल्कुल GLP की वजा से है और tax buoyancy से compare किया तो बाकी थारी चीज़ें जो है जो है वो tax collection उसरी tax rates की वजा से है या दूसरे concessions दूसरे fiscal discretionary measures की वजा से है अब आप ये भी देख सकते हो कि हमारे कौन से taxes जो है जिनके उपर लाफर कर्व apply हो रहा है यानि उनका हम tax rate बढ़ाएंगे तो revenue बढ़ेगा कि इनका बढ़ाएंगे तो हो सकता है कम हो जाए तो आपका tax administration better हो सकता है tax management better हो सकता है इसलिए अच्छा इसके लिए एक और भी है वह मैं लाफर कर नहीं किसी बत करूंगा एक study थी क्योंकि ये high rate of tax जो है वो इंडिया में ही इतने ज्यादा नहीं थे ये throughout क्योंकि एक मानना था कि income tax rate चूंकि वो progressive बना सकते हैं उसको progressive rate in progressive tax का मतलब यह कि ज्यादा income को ज्यादा rate पर tax करना वो means हो सकता है redistribution of income का कि आप पैसे वालों से ज्यादा tax लें कम पैसे वालों से कम लें और जो उनके पास नहीं उनको किसी ना किसी शेकल में public expenditure की शेकल में आप दे दें subsidy उसमें से एक हो सकती तो यह चीज़ है important इसलिए भी हो जाती है UK में for example भी यह rate 90 के आसपास यह 90 से कुछ उपर था US में भी 80 में था यह rate I mean somewhere between 80 and 90 तो यह rate हरवत ज्यादा रहा है लेकिन 70 में एक study आई जो diamond and merleys की study थी जिसको मैं बहुत ज्यादा इस पर नहीं जा रहा हूँ diamond and merleys की study यह थी कि उन्होंने England की tax system को study किया और उन्होंने पाया कि effective rate of tax कभी भी 30-32% से ज़ादा रहा ही नहीं effective rate of tax क्या है यानि अगर उसको आप शामिल करें कि जो के और additional income potentially earn की जा सकती थी लेकिन rate of tax की वज़ा से नहीं हुई तो आप ले तो tax rate खोया क्योंकि वो income ही जनरेट नहीं हुई तो उसके बाद ही basically diamond merleys की पहली study थी फिर mid news को study किया in the late 70s और उसके बाद यह trend बना कि tax rates को downwardly revise किया जा सके तो जब हम इन चीजों को देखते हैं और हमें यह पता लगाना हो कि कौन से rates कौन से taxes ऐसे हैं कि जिनको हम rate को manipulate करके टेक और बढ़ा सकते हैं और किन पे laver curve apply हो रहा है किन पे नहीं हो रहा है कौन सा rate फॉर एक्जामपल यहां पर है इसमें पूरी potentiality है कि बढ़ जा है कौन सा rate कौन से tax जो है जिसमें rate यहां च tax buoyancy क्या है और tax elasticity क्या है तो I think यह sufficient है इन concept को समझने के लिए और इन concepts को apply करने के लिए अब यह कैसे calculate होगे कैसे neutralize करेंगे यह अलग पूरा topic है ठीक है तो thank you very much for patiently listening to this lecture